क्या विशेक कुमार को टॉप टू की रेस से बाहर निकालने की साजिश हो रही है चलिए बात करते दोस्तों स्वागत है आप सभी का बॉलिवुड स्पाय में मैं हूँ अधिती शर्मा तो दोस्तों एक तो घर के अंदर लाइब वोटिंग करवाना बड़ी ही अजीब चीज है क्योंकि एक मुठी भर लोग डिसाइड नहीं कर सकते कि कौन बाहर जाएगा कौन घर के अंदर रहेगा ये पूरे देश की जनता डिसाइड करती है अपने वोट्स देके कि किने वो घर के अंदर देखना चाती और किने घर के बाहर तो ये भी एक अजीब सा ड्रामा बिग बॉस के घर में हमाई सीजन देखते हैं अब वो बात करें दोस्तों तो एक ड्रामा और हो रहा है और वो हो रहा है वीकेंड का वार पर और ये जो ड्रामा है ये बड़ा ही अजीब यहां हम देख रहे हैं कि अंकिता लोखंडे की पर्सनल लाइफ को बार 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 बीच में लाया जा रहा है जो अंकिता फिलाल घर के अंदर अजीब और गरीब behavior दिखा रही है उसको call out ना करके जो बाहर की चीज़ें हैं जो उनके in-laws ने कहीं है या कुछ भी है और इस तरीके से चीज़ें घुमाई जा रही हैं कि अंत में आकर चर्चा अंकिता लोखंडे की हो ताकि लोगों का ध्यान अंकिता पर बना रहे और जिस तरीके से अंकिता टॉप टू से नीचे आई हैं तीसरे नंबर पे और चौथे पर भी जा सकती हैं तो दुबारा से उन्हें उनकी नंबर दो की पोजिशन दिलाई जाएं क्योंकि जब चर्चा होगी तो कुछ ना कुछ तो उसका नतीजा निकलेगा ही और यहां इस वक्त जो है धीरे धीरे फ्रेम से आउट अबिशेक हो रहे हैं क्योंकि अबिशेक कहीं ना कहीं भई अब उनके कोई नहीं है कि उसके लिए भी कॉल आउट किया गया हो लेकिन यहां पे अंकिता के भई ससुराल पक्ष को बुला कर उनसे बराबर शिद्दत से सवाल पूछे जा रहे हैं आप सभी को क्या है कहना कॉमेंट्स में बताईए जरूर मिलते हैं नेक्स्ट वुडियो में झाल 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 झाल